Good evening students. तो रेस्पिरेटरी सिस्टम को हम बेसिकली डिस्कस कर रहे थे। I hope आप सारे वीडियो ज़रूर देख रहे होंगे और नहीं देख रहे हैं तो उम्मीद है कि आप लोग आगे से ज़रूर देखेंगे। तो रेस्पिरेटरी सिस्टम का अब बेसिकली वो टॉपिक हम डिस्कस करेंगे जिससे प्रीवियस ईयर में क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा पूछे गए, पिछले कुछ एक दो साल से उससे क्वेश्चन नहीं पूछा जा रहा है, लेकिन फिर भी वो टॉपिक ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। टॉपिक का नाम है Mechanism of Breathing। तो हम आज जो डिस्कस करेंगे वो है Mechanism of Breathing के बारे में। <clears throat> अब इसमें क्या इंपॉर्टेंट है, देखिए फिर से वर्ड Breathing है, तो Breathing में दो चीजें जो आपको देखने को मिलेंगी, एक है आपके पास इंस्पायरेशन और दूसरी जो आपको देखने को मिलेगी वो है एक्सपायरेशन। ठीक है, नॉर्मल भाषा में मैं ये कह सकता हूं कि इंस्पायरेशन को हम बेसिकली इनहेलेशन कहते हैं। तो इनहेलेशन के दौरान में जो नॉर्मल चीज देखने को नजर आएगी वो है कि हम ऑक्सीजन को बेसिकली इनहेल करते हैं। दूसरा, जब एक्सपायरेशन में वर्ड यूज करता हूं तो इसका मतलब है एक्सहेलेशन। एक्सहेलेशन का मतलब हुआ जो आपके पास कार्बन डाइऑक्साइड बॉडी के अंदर मौजूद होगी उसको आप बेसिकली बॉडी से बाहर लेकर जाएंगे। तो कुछ इस तरह से हुआ कि आपके पास ऑक्सीजन जाएगी बॉडी के अंदर और कार्बन डाइऑक्साइड जाएगी बॉडी के बाहर। अब ये प्रोसेस होगी कैसे उसको हम समझने की कोशिश करेंगे। तो उसके लिए मैं सेपरेटली एक एक चीज को डील करूंगा। उसके लिए आपको जो प्राइमोस्ट रिक्वायरमेंट है जिसकी वजह से ये Breathing हो पाएगी, हम सबसे पहले वो नोट करेंगे। तो हम देखेंगे कि रॉ मटेरियल क्या है। रॉ मटेरियल जिससे बेसिकली इस Breathing को होने में मदद मिलेगी। तो देखिएगा, नंबर वन जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है वो है सबसे बड़ी मसल जो आपके पास रेस्पिरेशन में हेल्प करेगी, जिसका नाम है फ्रीनिक मसल। नाम क्या है जी? फ्रीनिक मसल है उसका नाम। अब ये फ्रीनिक मसल आपके पास नॉर्मल भाषा के अंदर जब हम पढ़ते हैं तो इसको कहा जाता है ये डायफ्राम है। ठीक है, बहुत नॉर्मल चीज हो गई। सेकंड जो इंपॉर्टेंट आपके पास यहां पर है वो है आपके पास लंग। नंबर टू के ऊपर आपको किसकी इन्वॉल्वमेंट नजर आएगी? लंग्स की। तीसरी इन्वॉल्वमेंट जो आपके पास यहां पर नजर आएगी वो है आपके पास रिब्स। अब रिब्स क्यों मैंने कहा, क्योंकि एक रिब को दूसरी रिब के साथ जोड़ने के लिए आपके पास दो तरह की मसल वर्क करती है। तो आपके पास एक मसल का नाम है, उसको बोलते हैं एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल। वर्ड है एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल, एक मसल ये है। अब मान लेते हैं नॉर्मल भाषा के अंदर कि वर्ड लिखा है एक्सटर्नल, तो एक्सटर्नल का मतलब हुआ जैसे मान लेते हैं ये आपके पास रिब है, तो रिब के जो बाहर की ओर को आपके पास मसल नजर आ रही है लगी हुई, उसका नाम है एक्सटर्नल इंटरकोस्टल। तो मान लेते हैं कि मैंने ये जो आपके पास वर्टिकल लाइंस बनाई हैं, ये वर्टिकल लाइंस हमें बता रही हैं कि ये बेसिकली आपके पास एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल है। अब एक मसल और है जो रिब्स को कनेक्ट कर रही है, उनका नाम है इंटरनल इंटरकोस्टल मसल। अब इंटरनल का मतलब क्या हुआ? अंदर की ओर को है ना, तो अंदर की ओर का मतलब क्या हुआ? देखिए एक्सटर्नल यहां बाहर है और कुछ ऑब्लिकली प्लेस्ड आपके पास बेसिकली सेकंड मसल है जिसका नाम है इंटरनल इंटरकोस्टल मसल। तो मान लेते हैं मैं इस चीज को बेसिकली अगर आपको बताऊं तो दूसरे कलर से मैं इस चीज को बता सकता हूं। देखिए कि मान लेते हैं ये दूसरी आपको अब मसल नजर आ रही है, ये ऑब्लिकली प्लेस्ड है। इस ऑब्लिक प्लेसमेंट जो आपके पास मसल नजर आ रही है ये इंटरनल कोस्टल आपके पास है, और जो आपके पास वर्टिकल लाइंस आपको नजर आ रही हैं वो एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल है। तो ये तीन मोस्ट प्राइमोस्ट रिक्वायरमेंट है जिसकी वजह से आपके पास Breathing हो सकती है, अदरवाइज Breathing होना पॉसिबल ही नहीं है। तो ये चीज आपको पक्का से ध्यान देकर चलनी है। अब यहां पर एक इंपॉर्टेंट चीज जो हम फिर से नोट करेंगे उसको आप ध्यान से देखिएगा। देखिए तो मैंने कहा था कि Breathing जो है वो बेसिकली आपके पास दो स्टेप की प्रोसेस है, एक इंस्पायरेशन करना और दूसरा एक्सपायरेशन करना। तो सबसे पहले देखेंगे इंस्पायरेशन के दौरान में ऐसी क्या चीज हुई कि ऑक्सीजन जो है वो बॉडी के अंदर जा पाई। अब देखिए अगर नॉर्मल भाषा में अगर मैं आपको यह कहूं कि आप हवा को अंदर ले जाने की कोशिश करिए, तो देखिए सबसे पहली चीज क्या होती है, जब हम हवा को अंदर ले जाने की कोशिश करते हैं तो हमें एफर्ट लगाना पड़ता है, और एफर्ट जब हम लगा रहे हैं इसका मतलब यह हुआ कि हमारी बॉडी के अंदर जो एनर्जी रिसोर्स है हम उसको यूज कर रहे हैं। इससे यह समझ आता है कि इंस्पिरेशन एक एक्टिव प्रोसेस है जिसके अंदर एटीपी will be utilised. ये क्या होने वाले हैं? यूटिलाइज होने वाले हैं, क्योंकि इसमें एनर्जी लग रही है। अब दूसरी चीज, इंस्पायरेशन एक्चुअली में हो क्यों रही है उसको हम देखने की ट्राई करते हैं। देखिए क्यों हो रही है उसके लिए जो चीजें बताई गई उसको हम लिखेंगे। तो नंबर वन, हम हवा को इसलिए अंदर की ओर को ले जा पा रहे हैं क्योंकि आपके पास एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल कॉन्ट्रैक्ट कर रही है। वर्ड क्या लिखा गया? एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल की कॉन्ट्रैक्शन होगी और नंबर टू के ऊपर जो आपके पास मैंने वर्ड यूज किया था फ्रीनिक मसल, जिसको कॉमन भाषा के अंदर हमने कहा था डायाफ्राम, तो डायाफ्राम में भी आपके पास कॉन्ट्रैक्शन होने वाली है। इन दोनों की वजह से आपके पास क्या चीज होने वाली है, जरा मान लेते हैं कि ये बेसिकली आपके पास रिब्स हैं। अब रिब्स बेसिकली एक दूसरे के साथ कैसे कनेक्टेड है? कनेक्शन तो आया एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल से। अब देखो मान लेते हैं ये दो आपके पास रिब्स हैं, तो जब आपके पास ये पर्टिकुलर जो एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल है ये कॉन्ट्रैक्ट करेगी तो आपके पास रिब्स एक दूसरे के करीब जाएगा, ये रिब भी एक दूसरे के करीब गया, तो इसका मतलब ट्वेल्व पेयर ऑफ रिब्स एक दूसरे के करीब आएंगे। अब करीब आने से होगा क्या, उसको जरा ध्यान दीजिए। जब आप हवा बॉडी के अंदर की ओर को लेकर गए, आपके नॉस्ट्रिल से गई, नॉस्ट्रिल से होने के बाद आपके पास बेसिकली लैरिंग्स और फेरिंग्स में गई, फेरिंग्स में आपके पास बेसिकली पार्टीशन हो गया और वो हवा आपके पास ट्रैकिया के अंदर एंटर की और ट्रैकिया से होते हुए ब्रोंकाई, ब्रोंकियोल और लंग्स में एंटर की। अब देखिए जब आप हवा अंदर की ओर को लेकर जा रहे हैं तो आपका जो लंग है वो ऊपर की ओर को उठता है, आप ट्राई भी कर सकते हैं। तो लंग आपका ऊपर की ओर को उठा, लेकिन एक प्रोसेस साथ में और हुई, ये लंग आपके पास बाहर की ओर को भी गया। अब इंपॉर्टेंट चीज क्या है जो बुक्स में लिखी गई उसको हम यहां पर डील कर लेते हैं। क्या लिखा गया, आपके पास बेसिकली लंग जो है वो एक्सपेंड करेगा। लंग क्या लिखा, उसकी एक्सपेंशन होने वाली है। एक्सपेंशन का मतलब क्या है कि लंग बेसिकली आपके पास ऊपर की ओर को भी उठकर गया और बाहर की ओर को भी गया। इससे ऐसे भी समझ सकते हैं कि लंग एक्सपेंशन में आपके पास लंग जो है वो आपके पास अपवर्ड्स एंड आउटवर्ड मूव कर रहा है, बाहर की ओर को जा रहा है। तो आपके पास सेकंड वर्ड आया आउटवर्ड्स, आपके पास मूवमेंट हो रही है। ये एक प्रोसेस हुई। अब इस प्रोसेस के साथ एक प्रोसेस और हुई। मान लेते हैं ये आपके पास लंग्स हैं, ठीक है, तो आपके पास फ्रीनिक मसल कहां है, तो फ्रीनिक मसल है आपके पास यहां पर। ये बेसिकली फ्रीनिक मसल है, ये डायाफ्राम है। तो डायाफ्राम बेसिकली आपके पास यहां नीचे एब्डोमिनल स्ट्रक्चर पड़े, एब्डोमेन है, और जिसमें आपके पास ये लंग प्लेस्ड है इसको हम बोलते हैं थॉरेक्स। इतना रीजन क्या है, ये थॉरेक्स। तो थॉरेक्स की कैविटी में आपके पास लंग्स हैं, तो इसको कह दिया गया थोरेसिक कैविटी है। और ये आपके पास एब्डोमेन है, तो एब्डोमेन की कैविटी में आपके पास एब्डोमिनल ऑर्गन्स होंगे, तो इसको कह दिया एब्डोमिनल कैविटी है। अब देखिए क्या हुआ, एब्डोमिनल कैविटी को थोरेसिक कैविटी से सेपरेट किसने किया एक्चुअली में, वो है आपके पास बेसिकली this diaphragm और दी फ्रीनिक मसल। इंपॉर्टेंट है ये, पक्का ध्यान रखिए क्योंकि यहां से क्वेश्चन आपको देखने को मिले। अब देखिए ये मसल किसके साथ एक्चुअली में कनेक्टेड है, मैं दूसरे कलर का भी आपको यूज कर कर बताता हूं। अब ये आपके पास जो पर्टिकुलर डायफ्राम है ये एक्चुअली किसके साथ कनेक्टेड है, ये आपके पास है लंग्स के साथ कनेक्टेड। देखिए पूरी तरह से लंग्स के साथ कनेक्टेड नजर आ रहा है। अब होगा क्या, मान लीजिए आपने हवा अंदर की ओर को खींची तो लंग कहां जाएगा, ऊपर की ओर।
और आपके पास बाहर की ओर, क्योंकि मैंने वर्ड क्या लिखा था, अपवर्ड एंड आउटवर्ड मूवमेंट आपके पास लंग्स की होने वाली है। तो एक्चुअली मूवमेंट किस चीज की हो रही है, ये जो आपके पास थोरेसिक कैविटी है इसकी मूवमेंट आपके पास अपवर्ड और आपके पास जो बेसिकली आउटवर्ड्स और अपवर्ड आपको मूवमेंट नजर आ रही है। अब यहां पर एक और इंपॉर्टेंट चीज है, अब हुआ क्या, देखिए मैंने कहा था कि ये आपके पास डायफ्राम है, तो डायफ्राम में भी तो कॉन्ट्रैक्शन हुई और कॉन्ट्रैक्शन होने पर डायफ्राम कहां गया, ऊपर की ओर को। अब इससे क्या होगा, डायफ्राम की जो नॉर्मल शेप है वो आपको यहां पर चेंज होती हुई नजर आएगी। कैसे चेंज होती हुई नजर आएगी उसको हम जरा देखने की कोशिश करेंगे फिर से। अब यहां पर आपके पास ये लंग है और ये आपके पास दूसरा लंग है, यहां पर आपके पास डायफ्राम है। तो देखिए नॉर्मली अभी जब मैंने डायग्रामेटिक शेप बनाई है वो कुछ सेमी सर्कुलर टाइप की है, इसको बोला जाता है डोम शेप्ड। याद करके चलना कि आपके पास normal shape of a diaphragm dome shaped है, लेकिन मान लीजिए जब यहां से आपके पास इस डायफ्राम को ऊपर की ओर को खींचेंगे, जब हमारी हवा अंदर जा रही है बॉडी के इनसाइड में, तो उस समय आपके पास ये पर्टिकुलर शेप चेंज होकर कैसी हो जाएगी, फ्लैट। तो याद करके चलिएगा आपके पास डायफ्राम ड्यूरिंग इंस्पिरेशन क्या हो जाता है, फ्लैट। तो एक और चीज हमने यहां पर पढ़ी, अब मैंने क्या-क्या चीज पढ़ाई उसको जरा वापस से रिवाइज करिए। देखिए मैंने क्या कहा, ड्यूरिंग एन इंस्पिरेशन आपके पास एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल जो थी वो कॉन्ट्रैक्ट कर रही थी, साथ में आपके पास जो डायफ्राम है वो भी कॉन्ट्रैक्ट किया, थोरेसिक कैविटी जो है वो ऊपर की ओर को उठी और बाहर की ओर को गई, ये सारी चीज हुई। अब इसके दौरान में एक चीज और हुई जिसको मैं अभी लिखने वाला हूं। हुआ क्या कि लंग के इनसाइड में आपके पास वॉल्यूम ऑफ एयर क्या कर जाएगी, इंक्रीज कर गई, ठीक है, इसीलिए तो आपके पास थोरेक्स ऊपर की ओर को गया था और बाहर की ओर को गया था। अब वॉल्यूम ऑफ एयर आपके पास लंग के इनसाइड में बढ़ गया। अब बढ़ने पर आपके पास एक इंपॉर्टेंट चीज हुई, अगर आपको याद हो केमिस्ट्री का एक रूल है, उस रूल में आपके पास एक बॉयल्स लॉ है, सबने पढ़ा होगा। तो बॉयल्स लॉ ने क्या बोला था कि volume of air is always inversely proportional to the pressure of the air if the temperature is constant. Word क्या है जी, टेम्परेचर जो है वो आपके पास कांस्टेंट होना चाहिए। तो हम ह्यूमंस हैं और हम होम्योथर्मिक ऑर्गेनिज्म हैं और हमारी बॉडी का जो इंटरनल टेम्परेचर है वो कभी चेंज नहीं करता है। इसका मतलब ये हुआ कि हमारी बॉडी के इनसाइड में या लंग के इनसाइड में जो हवा जा रही है उस आपके पास वॉल्यूम ऑफ एयर जो है वो आपके पास किसके इनवर्सली प्रोपोर्शनल चला जाएगा, प्रेशर। इससे क्या समझते हैं, जब आपके पास लंग के इनसाइड में वॉल्यूम ऑफ एयर आपके पास बढ़ा तो उसी समय प्रेशर क्या कर गया, डिक्रीज कर गया। अब इसको मैं समझाने की फिर से ट्राई करता हूं, फिर से देखिएगा मैंने क्या चीज कही। मैंने ये कहा कि वॉल्यूम जो है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल है प्रेशर के।
ठीक है, लेकिन कौन सी आपके पास एयर है एक्चुअली वो तो मैंने बताया नहीं, उसको देखिए जरा, बहुत सिंपली समझने की ट्राई करिएगा। आपने जब हवा को इनहेल किया तो इनहेल आप एक्चुअली किस चीज को करते हैं, वो तो ऑक्सीजन को कर रहे हैं। ऑक्सीजन का वॉल्यूम लंग के अंदर बढ़ा, लेकिन वहीं पर आपके पास प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन लंग के अंदर क्या कर गई, फॉल कर गई। अब इसके फॉल करने से आपके पास फायदा क्या हो रहा है, जरा उसको ध्यान दीजिए। अगर मान लेते हैं अगर ये प्रेशर आपके पास फॉल ना करता तो आप ऑक्सीजन को कैसे इनहेल करते। अब इसको मैं दूसरे वे में समझाता हूं, कैसे समझें। देखिए, हमें यह मालूम है कि जो बेसिकल एयर होती है वो हायर कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन की ओर को मूव कर, या हायर प्रेशर से लोअर प्रेशर की ओर को मूव करती है। अब इससे क्या समझ आ रहा है, इससे यह समझ आ रहा है कि जब हम हवा को इंस्पायर करते हैं तो उस समय एटमॉस्फेयर के अंदर ऑक्सीजन का जो प्रेशर है वो आपके पास ज्यादा है। तो आपके पास एटमॉस्फेयर में ऑक्सीजन का प्रेशर क्या हुआ, प्रेशर याद करके चलिएगा, मैं प्रेशर वर्ड यूज कर रहा हूं, प्रेशर ज्यादा है और उसी समय आपके पास लंग के इनसाइड में ऑक्सीजन का प्रेशर क्या है, कम है। देखिए यहां पर पता लगता है कि जब हम इंस्पायर करते हैं, हवा अंदर की ओर को लेकर जाते हैं, तो ऑक्सीजन का प्रेशर हमारी लंग के इनसाइड में कम होता है और इसका मतलब एटमॉस्फेयर में आपके पास ऑक्सीजन क्या है, ज्यादा है। तो आपके पास हमेशा एटमॉस्फेयर से लंग में ऑक्सीजन की आपके पास क्या दिखाई पड़ेगी, मूवमेंट। अगर ये ना होता तो आप कभी भी ऑक्सीजन को इनहेल ही ना कर पाते। तो ये चीज हमें पक्का से ध्यान देकर चलनी है। अब देखिए, मैंने आपको इंस्पिरेशन के दौरान में किन किन चीजों के बारे में पढ़ाया, उसको आपने ध्यान करना है। अब देखिए क्या क्या चीज मैंने पढ़ाई, फिर से सुने। मैंने ये कहा कि जब हम इंस्पायर करेंगे और आपकी ऑक्सीजन हमारी लंग के अंदर एंटर करेगी तो लंग का जो आपके पास वॉल्यूम ऑफ एयर है वो आपके पास इंक्रीज कर जाएगा, थोरेक्स आपके पास ऊपर की ओर को उठेगी और बाहर की ओर को जाने की ट्राई करेगी। ये इंपॉर्टेंट है। साथ में डायफ्राम भी ऊपर को उठा क्योंकि डायफ्राम में भी कॉन्ट्रैक्शन हो गई, डायफ्राम फ्लैट हो चुका है। एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल की वजह से आपके पास रिब्स जो थे वो एक दूसरे के करीब आ गए थे, लंग के अंदर एयर का वॉल्यूम इंक्रीज हो गया था, लेकिन प्रेशर आपके पास फॉल कर गया उसी एयर का। क्यों? क्योंकि बॉयल्स लॉ के अकॉर्डिंगली वॉल्यूम ऑफ एयर जो है वो inversely proportional to the pressure of air होती है अगर टेम्परेचर आपके पास कांस्टेंट हो। इसी वजह से आप ऑक्सीजन को इंस्पायर कर रहे हैं, कार्बन डाइऑक्साइड को आप इंस्पायर नहीं करते हैं। आप हमेशा किस चीज को इंस्पायर करते हैं या इनहेल करते हैं, वो है ऑक्सीजन। तो आपको शायद ये समझ आया होगा इंस्पिरेशन के दौरान में क्या हुआ। अब यहीं पर दूसरी प्रोसेस है, सेकंड प्रोसेस जो आपके पास Breathing के अंदर हो रही है वो है आपके पास एक्सपायरेशन। देखिए इंस्पिरेशन में होने वाले स्टेप्स का आप वाइस वर्सा कर दीजिए, आपको सारी चीज खुद ब खुद पता लग जाएगी। देखिए अब उसमें क्या होगा, पहली चीज, आप जब एक्सपायर करते हैं तो एक्सपायर आप करते हैं कार्बन डाइऑक्साइड। अब हमें तो मालूम है, लेकिन मैं आपको ये चीज कैसे समझाऊंगा, उसको समझने की ट्राई करिए। देखिए हुआ क्या, जब इंस्पिरेशन को हमने पढ़ा तो हमने कहा एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल कॉन्ट्रैक्ट करती है, तो अगर एक्सपायरेशन होनी होगी तो आपके पास वही एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल क्या कर जाएगी, रिलैक्स। तो यहां पर देखिए एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल ये क्या कर जाएगी, आपके पास रिलैक्स कर जाएगी। एक चीज ये हुई। सेकंड, डायफ्राम भी क्या कर जाएगा, रिलैक्स हो जाएगा। अब डायफ्राम के रिलैक्सिंग पोजीशन पर शेप कैसी थी, जैसी उसकी नॉर्मल होती है, that is dome shaped है। अब इन दोनों प्रोसेस होने की वजह से आपके पास हुआ क्या, जो आपके पास वॉल्यूम ऑफ एयर लंग में है वो आपके पास क्या कर जाएगी, डिक्रीज हो जाएगी। लेकिन प्रेशर के ऊपर क्या इफेक्ट आया, प्रेशर आपके पास इंक्रीज हो गया। लेकिन ये प्रेशर किस चीज का इंक्रीज हुआ, वो हुआ कार्बन डाइऑक्साइड का। इससे क्या समझ आया कि एटमॉस्फेयर के अंदर कार्बन डाइऑक्साइड का जो आपके पास पार्शियल प्रेशर है वो कम है, इसीलिए आपके पास लंग से होती हुई कार्बन डाइऑक्साइड एटमॉस्फेयर की ओर को मूव करती हुई जाएगी। इसीलिए आप कार्बन डाइऑक्साइड को एक्सहेल करते हैं और ऑक्सीजन को इनहेल करते हैं। ये कितनी बढ़िया चीज है और इतने शॉर्टेस्ट फॉर्म में मैंने आपको समझा दी। फिर से अगर आपको समझना आया हो तो मैं फिर से एक बार रिपीट करूंगा। देखिए, इंस्पिरेशन में होने वाली जो प्रोसेस थी उसको हमने बिल्कुल उल्टा कर दिया। तो हमने इंस्पिरेशन में यह पढ़ा कि एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल की आपके पास कॉन्ट्रैक्शन होती है, डायफ्राम भी कॉन्ट्रैक्ट करता है, डायफ्राम वहां पर फ्लैट हो जा रहा था, जिसकी वजह से थोरेसिक कैविटी आपके पास में ऊपर की ओर को मूव कर कर गई थी और बाहर की ओर को आई थी। वॉल्यूम ऑफ एयर आपके पास वहां बढ़ा था, लेकिन प्रेशर आपके पास फॉल कर गया था। प्रेशर किसका फॉल किया था, ऑक्सीजन का। इसका मतलब एटमॉस्फेयर में आपके पास ऑक्सीजन का प्रेशर क्या है, आपके पास ज्यादा था, और इसी वजह से आप एटमॉस्फेयर से ऑक्सीजन को इनहेल कर पा रहे थे। एक्सपायरेशन में उल्टा हो गया। क्या हुआ, एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल रिलैक्स हो गई, डायफ्राम भी रिलैक्स होकर डोम शेप्ड हो गया। वॉल्यूम ऑफ एयर आपके पास जो लंग के अंदर मौजूद है वो आपके पास एयर का कम हो चुका है, प्रेशर आपके पास बढ़ गई। अब देखो इस दौरान में हुआ क्या, लंग जो है वो डाउनवर्ड मूव किया और इनवर्ड मूव किया। ऐसा ही नहीं होगा, पहले आपने हवा अंदर की ओर को खींची, अब हवा छोड़ोगे तो होगा क्या, देखिए सडनली आपके पास जो लंग्स हैं या थोरेसिक कैविटी है या थोरेक्स है वो ड्रॉप डाउन कर जाएगा और अंदर की ओर को मूव कर जाएगा। तो यहां पर एक इंपॉर्टेंट चीज हुई, लंग क्या किए, या आपके पास थॉरेक्स क्या हुआ, वो भी तो रिलैक्स हो गया, और रिलैक्स होने पर वो कहां की ओर को मूवमेंट कर रहा है, डाउनवर्ड्स, और साथ में आपके पास इनवर्ड्स मूवमेंट हो रही है, जिसकी वजह से वॉल्यूम ऑफ एयर लंग के अंदर आपके पास फॉल कर रही है। प्रेशर आपके पास बढ़ गया क्योंकि बॉयल्स लॉ यहां पर वैलिड चल रहा है। प्रेशर किस चीज का बढ़ा, कार्बन डाइऑक्साइड का बढ़ा। इसका मतलब एटमॉस्फेयर में कार्बन डाइऑक्साइड का प्रेशर आपके पास कम था, और हमें मालूम है कि हवा हमेशा हायर प्रेशर से लोअर प्रेशर की ओर को मूव करती है। तो बॉडी के लंग में आपके पास कार्बन डाइऑक्साइड का प्रेशर ज्यादा है और एटमॉस्फेयर में आपके पास कार्बन डाइऑक्साइड कम है, इसीलिए लंग से होती हुई कार्बन डाइऑक्साइड एटमॉस्फेयर की ओर को जाएगी। यही आपके पास एक्सहेलेशन या एक्सपायरेशन है। उम्मीद है ये Mechanism of Breathing का जो पर्टिकुलर फंडामेंटल है ये आपको समझ आई होगी, और पक्का से याद कर कर चलिएगा। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है neet के लिए, या आपके पास जो बेसिकली ह्यूमन फिजियोलॉजी है उसका सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स में से एक इंपॉर्टेंट है। आपको पूरी आपके पास शिद्दत के साथ इसको पढ़ना चाहिए, क्योंकि एक क्वेश्चन अगर वो चार नंबर का है और इसी में से अगर आ गया और आपको नहीं आया तो बहुत ज्यादा दिक्कतें हो सकती हैं, और गलती की सजा यहां पर माइनस वन है। तो उसको पक्का से ध्यान में रखते हुए इस टॉपिक के जो मैंने पढ़ाया है इसको ध्यान करिएगा, इसके ऊपर क्वेश्चन जरूर करिएगा और कोशिश करिएगा जितनी बार इसको रिपीट कर कर पढ़ें आपकी याददाश्त ही तेज हो, चे-, अ, मतलब तेज होगी, कभी भी आपको नुकसान नहीं होगा। और मेरी बात एक और ध्यान करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, दूसरों के साथ इस चैनल को जरूर शेयर करिए, टॉपिक्स को शेयर करिए। और अगर आपको फिर भी कोई दिक्कत लगे या मुझसे कोई गलती हो गई हो, कमेंट सेक्शन में आप जरूर मुझे बताएं, और कोशिश जरूर करें कि वापस से बार-बार से रीड करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। Thank you very much.